Hello everyone, in this video we are going to talk about a very important topic of geotechnical engineering that is called as effective stress. Effective stress, जब भी हम कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करते हैं, या तो हम कोई ऊपर से कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं या तो हम कोई एक्सकवेशन कर रहे हैं, तो whenever there is there are changes in the soil, तो सॉइल के अंदर स्ट्रेसेस में चेंजेस आते हैं। सॉइल की जो अंदर की लेयर्स हैं उनमें स्ट्रेस बढ़ता या कम होता है, उसके कारण से ऊपर बने हुए सुपर स्ट्रक्चर्स पे भी इफेक्ट आता है। तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कैलकुलेट करना कि सॉइल की लेयर्स में क्या स्ट्रेस आ रहे हैं और कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के बाद उन स्ट्रेस में क्या-क्या फ़र्क पड़ रहा है। मान लीजिए कोई हमने कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करी, कोई ओवरबर्डन प्रेशर सॉइल के ऊपर डाला। जब भी हम कोई कंस्ट्रक्शन करते हैं तो सॉइल का जो लोड आता है उसको कौन लेता है, हु आर द पीपल, कौन प्रेजेंट है सॉइल के अंदर जो कि इस लोड को बियर करता है। आपने इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना रखी है, उस पूरे पूरे लोड को, आप जिस बिल्डिंग में अभी आप बैठ के इस वीडियो को देख रहे हो, उस बिल्डिंग का लोड कौन ले रहा है सॉइल के अंदर प्रेजेंट। तो सॉइल के अंदर तीन पार्ट हैं जो कि इसको लो, लोड को ले रहे हैं। तो सॉइल में तीन लोग हैं, हम ऐसा बोल सकते हैं, सॉलिड्स, वाटर और एयर, जो कि इस पूरे पूरे लोड को बियर कर रहे हैं। तो इस कंप्लीट लोड को लेने वाले तीन लोग हैं। इसमें से जो एयर है वो सबसे फिसड्डी है, जैसे ही लोड को देखता है एयर सबसे पहले भाग जाती है। तो वॉइड्स में से सबसे पहले एयर निकल के भाग जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉम्पैक्शन। तो आपको पता भी होगा, जब भी कोई आप ड्राई सैंड के ऊपर पैर रखोगे अपना, तो आप देखते हो सॉइल एकदम धंस जाती है। क्यों धंसी? क्योंकि इसमें जो वॉइड्स में जो एयर प्रेजेंट थी वो एयर बाहर निकल गई और सॉलिड्स जो है पास में आ गए, तो सॉलिड्स में कंप्रेशन आ गया, दिस कॉल्ड एज कॉम्पैक्शन। जैसे ही एयर बाहर निकलती है तब सॉइल में सिर्फ दो ही लोग बचते हैं, कौन कौन? वाटर एंड सॉलिड्स। तो सॉइल में अब सिर्फ और सिर्फ क्या बचा है? वाटर और सॉलिड्स। तो जो वॉइड्स हैं उसमें पानी है और यहाँ पे क्या है? सॉलिड है। तो यहाँ पे जो दो चीजें बची हुई हैं सॉलिड्स में, सॉलिड्स और वाटर। अब सबसे पहले वाटर क्या बोलता है कि सारा का सारा लोड कौन ले लेगा? मैं। तो वाटर बोलता है सारा का सारा लोड मैं ले लेता हूँ, देखता हूँ। सॉलिड को बोलता है तुम साइड हटो, एयर तो भाग गई, अब देखो कैसे मैं पूरा लोड लेता हूँ। और वाटर पूरा का पूरा लोड अपने हाथ में ले लेता है। तो जो भी आपने ऊपर का स्ट्रक्चर डाला है इसका पूरा लोड इमीडिएटली सबसे पहले कौन ले लेता है? वाटर लेता है। और पानी जो वॉइड्स के अंदर जो पानी है उसके अंदर प्रेशर बिल्डअप हो जाता है, क्योंकि पानी ने एक्स्ट्रा लोड ले लिया है तो पानी के अंदर एक्स्ट्रा प्रेशर, प्रेशर बिल्डअप हो जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्सेस Pore water pressure. ये प्रेशर बढ़ जाता है पानी के अंदर और धीरे से पानी को समझ में आ जाता है कि अपन ने जो ये लोड लिया है ये अपनी, अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा लोड ले लिया अपन ने, जितना अपन नहीं रख सकते उससे ज़्यादा लोड ले लिया है। और वाटर भी अब क्या ढूंढता है? वाटर भी पतली गली ढूंढता है कहीं से भी बाहर निकलने के लिए। उसके लिए पतली गली कौन सी है? इसके लिए जो वॉइड्स हैं उसके बीच में जो परमिएबिलिटी है उसके थ्रू वाटर जो है रास्ता ढूंढ के बाहर निकलने का ट्राई करता है।
तो वाटर धीरे धीरे धीरे, ये निकलना बहुत ही स्लो प्रोसेस होती है, वाटर धीरे धीरे निकलते जाता है और अपना लोड किसके ऊपर ट्रांसफर करते जाता है, इसके एक्चुअल हकदार के ऊपर जो कि सॉलिड्स हैं। तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुअली जितना भी लोड लेना की है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी सॉलिड्स की है। वाटर धीरे धीरे स्लोली स्लोली इस लोड को सॉलिड ग्रेन्स के ऊपर ट्रांसफर करते जाता है और सॉलिड्स को तो पता था कि अल्टीमेटली घूम फिर के लोड मेरे ऊपर ही आने वाला है। जो लोड सॉलिड ग्रेन्स लेते हैं उस लोड को हम लोग क्या बोलते हैं, that load is called as effective stress. इस लोड को हम लोग क्या बोलते हैं, Effective stress. तो वाटर जो लोड अपना ट्रांसफर करके सॉलिड को देते जाता है, that load is actually called as effective stresses. इसको एक एग्जांपल से और समझते हैं, इसको प्रैक्टिकली अगर आपको विजुअलाइज नहीं हो पा रहा है तो मान लीजिए कोई बीकर लिया हमने, उसके अंदर एक एयर टाइट पिस्टन डाला हुआ है, एक स्प्रिंग लगी हुई है, है ना। तो टॉप से लेकर एंड तक एक स्प्रिंग लगी हुई है, ये एक स्प्रिंग लगी हुई है। इसको हम सिंपल एनालॉजी दे सकते हैं इसकी सॉलिड और वाटर से। तो मान लीजिए सॉइल लेयर है जो कि सैचुरेटेड है, इसके बीच में वॉइड्स में वाटर भरा हुआ है। तो जो स्प्रिंग है उसको आप सॉलिड की तरह समझिए, ये टर्जागी ने बोला था, एक एग्जाम्पल एनालॉजी बनाया था उसने। और जो वाटर है वो जो वाटर पोर्स में प्रेजेंट है उससे हम इक्वेट कर सकते हैं इसको, इन दोनों को हम इक्वेट कर रहे हैं। अब मान लीजिए आप इमेजिन करिए अगर मैं इसके ऊपर एक स्ट्रेस लगा रहा हूँ, इसके ऊपर अगर हम एक लोड लगा रहे हैं, तो क्या यहाँ तो पूरा फुल पानी भरा हुआ है, क्या ये पिस्टन नीचे आएगा क्या? अगर आप पानी भरोगे, अगर आप इसके ऊपर स्ट्रेस लगाओगे तो क्या ये पिस्टन नीचे आएगा क्या? तो if I am putting a vertical stress on this, तो आप देखोगे पिस्टन नीचे नहीं आ रहा। या फिर मैं ऐसा ही पूछ सकता हूँ, आपको पता है अगर स्प्रिंग है, स्प्रिंग के ऊपर अगर आप कोई लोड लगाओ, मान लीजिए स्प्रिंग बाहर रहती और स्प्रिंग के ऊपर आप लोड लगाते तो क्या ये स्प्रिंग ऐसी हो जाती कि नहीं? तो ये स्प्रिंग क्या होती, कंप्रेस हो जाती। जैसे ही आप कोई लोड लगाते तो स्प्रिंग क्या होती, कंप्रेस होती। लेकिन ये जो लोड आप लगा रहे हो, इस लोड से स्प्रिंग कंप्रेस नहीं हो रही। इसका मतलब क्या है, ये जो लोड है वो स्प्रिंग नहीं ले रहा। अगर ये लोड स्प्रिंग नहीं ले रहा तो ये स्प्रिंग, ये लोड कौन ले रहा होगा? जो स्ट्रेस आप पिस्टन के ऊपर डाल रहे हो वो स्ट्रेस को कौन लेने वाला है? यहाँ पर तो सिर्फ दो ही लोग प्रेजेंट है, या तो स्प्रिंग है या तो वाटर है। इसका मतलब जैसे ही आपने लोड लगाया है, सारा का सारा लोड किसने ले लिया है, पानी ने ले लिया है। तो वाटर ने इस पूरे के पूरे लोड को ले लिया है और पानी का प्रेशर जो है इमीडिएटली इंक्रीज हो जाता है जैसे ही आप लोड लगाते हो। तो ये ऐसा ही सिमिलरली सॉइल में भी होता है, जैसे ही हम सॉइल के ऊपर लोड लगाते हैं वाटर का प्रेशर इंक्रीज हो जाता है और अब पानी पतली गली ढूंढता है बाहर निकलने के लिए और धीरे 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 जैसे ही रास्ता मिलेगा, तो मान लीजिए जैसे मैंने जैसे ही मैंने यहाँ पे एक छोटा सा होल बनाया तो पानी को एक पतली गली मिल गई निकलने की, पानी धीरे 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 बाहर निकलने लगेगा। जैसे जैसे पानी बाहर निकलेगा वैसे वैसे आप देखोगे क्या हो रहा है, आप देखोगे धीरे धीरे पानी बाहर निकल रहा है, स्प्रिंग जो है कंप्रेस होती जा रही है। स्प्रिंग कंप्रेस हो रही है, इसका मतलब क्या है, पानी अपना लोड किसके ऊपर ट्रांसफर करते जा रहा है, सॉलिड्स के ऊपर अपना लोड ट्रांसफर करते जा रहा है, या फिर हम बोलेंगे स्प्रिंग के ऊपर अपना लोड ट्रांसफर करते जा रहा है। सिमिलरली आपको यहाँ पे भी ऑब्जर्व होगा, जैसे जैसे पानी बाहर निकलेगा वैसे वैसे सॉलिड्स जो है पास में आते जाएंगी लेयर्स, और इनके बीच में कॉन्टेक्ट स्ट्रेस जो है इंक्रीज हो जाएगा। तो आप देखोगे इनके बीच में जो आपस में स्ट्रेस है वो क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Effective stress. तो ये सेम वही वाली एनालॉजी होगी जैसे कि सॉलिड और वाटर ने जब लोड को उठा रखा था, तो इसमें पानी जैसे जैसे निकलते जाएगा वैसे वैसे लोड किसके ऊपर ट्रांसफर करते जा रहा है, सॉलिड्स के ऊपर। जो लोड सॉलिड लेते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Effective stress. ठीक है, तो मान लीजिए हमारे पास जो भी Total Stress आ रहा है उसको लेने वाले दो पार्टिसिपेंट्स है अभी हमारे पास, एक है वाटर और एक है सॉलिड्स। जो Total Stress का पार्ट पानी ले लेता है उसको हम लोग बोलते हैं पोर प्रेशर, और जो सॉलिड ग्रेन्स लेते हैं उसको हम लोग बोलते हैं effective stress. Total stress is denoted by symbol sigma, effective stress is represented by symbol sigma dash या फिर सिग्मा बार, और पोर प्रेशर को डिनोट किया जाता है म्यू से। तो it is also called as neutral stress या फिर हाइड्रोस्टेटिक स्ट्रेस, ये पानी का प्रेशर है। इसमें से अब अगर हम देखेंगे तो Total Stress तो हम फील्ड पे डायरेक्टली कैलकुलेट कर सकते हैं किसी भी पॉइंट पे कितना Total Stress आ रहा है, क्योंकि हमको पता रहेगा ऊपर से कितना स्ट्रेस आ रहा है, हमको उसकी लोड की वैल्यू पता होगी। अगर हम कोई बिल्डिंग बना रहे हैं तो हमको ये पता होगा कितनी वेट की वो बिल्डिंग बन रही है, उसका डेड लोड कितना है, लाइव लोड कितना है। तो हम Total Stress कैलकुलेट कर सकते हैं डायरेक्टली। या तो हम सॉइल की डेंसिटी, अगर हम इसके ऊपर कोई सॉइल लेयर रख रहे हैं तो सॉइल की डेंसिटी कितनी है ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं लैब से, तो हमको पता रहेगा उसका वेट कितना है। तो Total Stress निकालना तो डायरेक्टली आसान है, कितना ओवरबर्डन स्ट्रेस आ रहा है वो निकालना तो आसान है। वो पानी का प्रेशर भी निकालना आसान है। अगर मुझे किसी भी डेप्थ पे पानी का प्रेशर निकालना तो हम क्या करेंगे, वहां पे हम एक पीजोमीटर इंसर्ट कर देंगे और हम देखेंगे उस पीजोमीटर में वाटर लेवल कितना आ रहा है। तो ये दोनों निकालना तो प्रैक्टिकल है, लेकिन Effective Stress निकालना, कोई दो सॉइल ग्रेन्स के बीच में कितना स्ट्रेस आ रहा है ये निकालना बहुत डिफिकल्ट होता है, ये प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। कोई भी दो लेयर के बीच में आपस में सॉइल ग्रेन्स के बीच में कितना स्ट्रेस है ये निकालना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इसीलिए Effective Stress को इनडायरेक्टली कैलकुलेट किया जाता है इस तरीके से, effective stress is equals to total stress minus pore pressure. तो अगर हम Total Stress निकाल पाएं और अगर हम पोर प्रेशर निकाल पाएं तो हम Effective Stress भी निकाल सकते हैं। इस चैप्टर में हम लोग क्या करने वाले हैं, इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे ट्रिक Total Stress और पोर प्रेशर निकालने के लिए, और हम लोग दो डिफरेंट एग्जांपल्स भी देखेंगे जिससे हम Total Stress और पोर प्रेशर निकाल पाए। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं Total Stress कैसे निकालते हैं उसकी। तो आइए सबसे पहले देखते हैं Total Stress कैसे निकालेंगे।
मान लीजिए कोई सॉइल लेयर है, इसके हम किसी डेप्थ जेड पे अगर हम कोई लेयर पे चेक करना चाहते हैं इस लेयर पे कितना स्ट्रेस आ रहा होगा, तो कोई डेप्थ जेड पे मैं चेक करना चाहता हूँ कितना स्ट्रेस आ रहा होगा। इस डेप्थ जेड पे अगर हम बात करें कितना स्ट्रेस आ रहा है, तो आप देखिए यहाँ पे हम एक रैंडम एरिया ले लेते हैं, एक रैंडम एरिया ले लेते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे स्ट्रेस कितना आ रहा है, इसका एरिया है ए। स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है? Stress is nothing but force in kilo newton divide by area. तो हमको एरिया तो मिल गई A, this area is A. अब इस एरिया ए पे कितना फोर्स आ रहा होगा, तो जो भी इसके ऊपर सॉइल मटेरियल होगी वो इसके ऊपर लोड लगा रही होगी, तो जो भी इसके ऊपर सॉइल मटेरियल है उसके उसका लोड आ रहा होगा, ये इसके ऊपर टोटल सॉइल मटेरियल होगा। अगर मुझे इसकी डेंसिटी पता है, सॉइल की डेंसिटी अगर मान लीजिए गामा है, तो हम इससे अगर ये वॉल्यूम मल्टीप्लाई कर देंगे तो मुझे पता चल जाएगा इसका वेट कितना है। जो भी इसका वेट होगा वही फोर्स होगा, तो जो वेट इस सॉइल का होगा वो इस एरिया के ऊपर फोर्स लगा रहा होगा। वेट कैसे निकलेगा? डेंसिटी में वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वेट आ जाएगा। तो हम बोलेंगे force is nothing but weight of the soil, जो कि वेट हम किलोन्यूटन में लिखेंगे, divide by area A. Weight क्या हो जाएगा? Volume into density divide by area. अगर हम बात करें वॉल्यूम की, तो इस सिलेंडर की वॉल्यूम क्या होगी? अगर मुझे इसके एरिया ए पता है, इसमें अगर हम डेप्थ को मल्टीप्लाई करते हैं जेड को, तो आप एरिया इंटू जेड करेंगे तो इसकी वॉल्यूम मिल जाएगी मुझे। तो हम वॉल्यूम की जगह क्या लिख देंगे? वॉल्यूम की जगह लिख देंगे area into Z into density divide by area. ये हमारे पास वॉल्यूम हो गई, एरिया से एरिया कैंसिल, बचा क्या? Gamma into Z. This nothing but total stress का फॉर्मूला, डेंसिटी इंटू डेप्थ। अगर आप इसकी यूनिट देखेंगे तो डेंसिटी यूनिट क्या है? Kilo newton per metre cube, और डेप्थ की यूनिट क्या है? मीटर्स। तो मीटर से metre cube cancel, unit is in kilo newton per metre square, which is a unit of stress या फिर प्रेशर। ठीक है, किसी भी सॉइल की जो भी मटेरियल ऊपर रखा है, जिस भी पॉइंट पे आपको Total Stress निकालना है, उसके ऊपर आपको देखना है कौन सा मटेरियल रखा है, उसकी डेंसिटी कितनी है, उसमें डेप्थ मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको Total Stress मिल जाएगा। इसको हम सॉल्व करने के लिए एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक देखते हैं। देखिए, मान लीजिए हमने एक एग्जांपल लिया, इसमें तीन डिफरेंट डिफरेंट सॉइल लेयर्स हैं, अलग अलग डेप्थ है इनकी और अलग अलग डेंसिटीज है, gamma one, gamma two, gamma three. हमको चार पॉइंट्स पे Total Stress कैलकुलेट करेंगे। क्या मेथड रहेगी हमारी Total Stress कैलकुलेट करने की? जिस भी पॉइंट पे Total Stress कैलकुलेट करना है उस पॉइंट पे हम क्या करेंगे, एक आदमी को लिटा देते हैं, है ना, इस आदमी की कुर्बानी देना पड़ेगा हमको। इस पॉइंट पे Total Stress कैलकुलेट करना है, कैसे कैलकुलेट करेंगे? हम Total Stress एट डी बोलेंगे। क्या होगा, हम देखेंगे इस आदमी के ऊपर कौन कौन सा स्ट्रेस आ रहा है, तो सॉइल वन का लोड आएगा इसके ऊपर, सॉइल टू का लोड आएगा और सॉइल थ्री का। ये तीनों जो सॉइल्स हैं वो इसके ऊपर लोड डाल रही होंगी। सॉइल वन का लोड कितना होगा, इसकी डेंसिटी, इसकी हाइट, इसकी डेंसिटी, इसकी हाइट, इसकी डेंसिटी, इसकी हाइट, बस ये मल्टीप्लाई कर देना है हमको। देखो कैसे निकालेंगे। तो हमने बोला सबसे पहले लिखेंगे सॉइल वन का load gamma one into H one, Gamma one H one, soil two का load gamma two H two, gamma two H two, soil two का लोड गामा थ्री एच थ्री। ये तीनों मिलके इसके ऊपर जो लोड डाल रहे हैं that is called as nothing but total stress. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Total stress. तो gamma one H one, gamma two H two, gamma three H three, ये जो है तीनों मिलके लेयर्स इसके ऊपर, इस आदमी के ऊपर स्ट्रेस डाल रहे होंगे। अब अगर हम बात करें लेवल सी की, लेवल सी पे कितना स्ट्रेस आ रहा होगा, तो हम क्या करेंगे, लेवल सी पे भी एक आदमी को लिटा देते हैं। हमारा काम तो सिंपल है, सी पॉइंट पे एक आदमी को लिटा दीजिए। इस आदमी के ऊपर देखिए कौन कौन सा स्ट्रेस आ रहा होगा, तो नीचे वाली सॉइल तो इसके ऊपर स्ट्रेस नहीं डाल रही होगी, इसके ऊपर ऊपर से स्ट्रेस आ रहा होगा किसका, सॉइल वन का और सॉइल टू का। कितना स्ट्रेस आ रहा होगा, तो हम बोलेंगे सॉइल वन का stress gamma one H one, soil two का stress gamma two H two, soil two का stress gamma two H two. बस ये दोनों सॉइल लेयर्स के ऊपर स्ट्रेस डाल रही होंगी, सिंपल हो गया। अब हम बात करते हैं लेवल सी की, लेवल बी की। बी पॉइंट पे एक आदमी को लेटा दो, बी पॉइंट पे जैसे एक आदमी लेटेगा उसके ऊपर आप निकाल लीजिए कितना स्ट्रेस आ रहा है। बी पॉइंट के ऊपर सिर्फ सॉइल वन का स्ट्रेस आ रहा होगा और तो ऊपर कुछ भी नहीं है। Total stress at point B is nothing but soil one का stress is gamma one into H one, gamma one और एच वन। अगर हम बात करें total stress at point A कितना होगा, तो पॉइंट ए पे आप क्या करिए, इसी आदमी को पॉइंट ए पे लिटा दीजिए। जैसे ही आदमी पॉइंट ए पे लौटेगा आप देखोगे इसके ऊपर ऊपर से कोई भी स्ट्रेस नहीं आ रहा है, ऊपर तो उसको हवा फील हो रही होगी, ऊपर से कोई स्ट्रेस नहीं आ रहा है, कोई लेयर नहीं है इसके ऊपर, तो उसके ऊपर Total Stress कितना हो गया, जीरो। जिस भी पॉइंट पे हमको Total Stress निकालना है हम उसी तरीके से निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए पानी आएगा तो पोर प्रेशर भी इंट्रोड्यूस होगा। अब देखिए पोर प्रेशर कैसे कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे मान लीजिए एक वाटर लेवल है जिसको हम लोग डिनोट करते हैं जनरली ग्राउंड वाटर टेबल से, और ये हमारे पास क्या है, ग्राउंड लेवल। तो ये ग्राउंड वाटर टेबल हो गया, ये ग्राउंड लेवल हो गया। ग्राउंड वाटर टेबल के नीचे की सॉइल कैसी रहेगी, सेचुरेट रहेगी। ये सॉइल सेचुरेट है, ये सॉइल सेचुरेट है और ये सॉइल सेचुरेट, तीनों सॉइल्स कैसी हैं, सेचुरेट रहेंगी क्योंकि ये पानी के टेबल के नीचे है। अब आप देखिए इन तीनों ही सॉइल में कैसे पोर प्रेशर कैलकुलेट करते हैं। अगर आपको किसी पॉइंट में पोर प्रेशर कैलकुलेट करना है तो हम क्या करते हैं, चारों पॉइंट लेते हैं ए बी सी और D. What is pore pressure at point D? मान लीजिए मुझे कैलकुलेट करना है पोर प्रेशर पॉइंट डी पे, तो डी पॉइंट से ट्रायंगल का डिस्टेंस देखेंगे हम लोग। तो डी पॉइंट से ट्रायंगल का डिस्टेंस देखिए, point D to triangle, what is the distance, H four plus H two plus H three, ये पोर प्रेशर हो गया। तो क्या कितना हो जाएगा, what is the, what is the level, H two plus H three plus H four, और इसमें हम लोग क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, डेंसिटी ऑफ वाटर।
सिंपल डेप्थ में हमको डेंसिटी ऑफ वाटर मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि पोर प्रेशर मतलब पानी का प्रेशर मतलब पानी की डेंसिटी। तो आपको बस देखना है जिस पॉइंट पे आपको कैलकुलेट करना है उस पॉइंट से पानी के लेवल का डिस्टेंस देखना है आपको। अगर हम बात करें pore pressure at point C, C point पे पोर प्रेशर कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, सी लेवल पे जाएँगे, यहाँ से ट्रायंगल का डिस्टेंस देखेंगे कितना डिस्टेंस है ट्रायंगल का, H three plus H two, तो हम बोलेंगे H three plus H two और इंटू क्या कर देंगे, गामा डब्ल्यू। अगर हमको निकालना है pore pressure at point B, B point पर अगर हमको पोर प्रेशर कैलकुलेट करना है तो क्या करेंगे, हम बी पॉइंट पे जाएँगे, यहाँ से ट्रायंगल का डिस्टेंस देखेंगे कितना है ट्रायंगल का डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ एच टू, इसमें क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, गामा डब्ल्यू। यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना है कि आप पोर प्रेशर कैलकुलेट करते टाइम हमेशा डेंसिटी ऑफ वाटर मल्टीप्लाई होता है। अगर आपको कैलकुलेट करना है pore pressure at point A, A point पे तो कोई पानी प्रेजेंट ही नहीं है, तो यहाँ पे पोर प्रेशर क्या हो जाएगा, जीरो। अगर मैं बात करूँ इस लेवल पे पॉइंट ई की, at the ground water table pore pressure कितना होगा, पोर प्रेशर एट ई कितना होगा, तो आप देखेंगे ई पॉइंट से ट्रायंगल का डिस्टेंस तो कुछ है ही नहीं, तो zero into gamma W which is again zero. जैसे जैसे डेप्थ बढ़ती जाती है वैसे वैसे पानी का प्रेशर बढ़ता जाता है। जैसे आप जानते भी हैं कोई, कोई कंटेनर के अंदर अगर पानी भरा हुआ रहता है, अगर आपको इसका हाइड्रोस्टैटिक स्ट्रेस निकालना है तो आप क्या निकालते हो उस पॉइंट पर, अगर आपको हाइड्रोस्टैटिक स्ट्रेस निकालना रहता है तो आप डेंसिटी इंटू क्या मल्टीप्लाई करते हो, डेप्थ, या फिर डेंसिटी इंटू एच। तो gamma into H sigma into H, ये आपका स्ट्रेस होता है, वही तो हम यहाँ पे भी लिख रहे हैं, है ना। तो सिंपल तरीके से आप पोर प्रेशर कैलकुलेट करते हो। मान लीजिए मुझे Effective Stress भी कैलकुलेट करना है तो हम इसी का एक फॉर्मूला ले लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट डेंसिटीज ले लेते हैं और इसका एक सिंपल, अ, फिगर इस तरीके से जो आपको एग्जाम में दिखेगा वो हम बनाते हैं। हम लोग कुछ वैल्यूज ले लेते हैं, इनकी डेप्थ ले लेते हैं, इसकी डेप्थ मान लीजिए टू मीटर्स, टू मीटर्स, इसकी डेप्थ है थ्री मीटर्स और ये वाली डेप्थ है फोर मीटर। यहाँ डेंसिटी ले लेते हैं nineteen, twenty, twenty one and twenty two. ये हमने कुछ रैंडम डेंसिटीज ले ली। हम लोग ए, बी, सी और डी इन चारों पॉइंट्स पे Effective Stress कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पॉइंट डी की। Total stress at point D, D point पे Total Stress कितना होगा, तो total stress at point D देखिए, डी पॉइंट पे Total Stress, डी पॉइंट पे अगर आपको Total Stress कैलकुलेट करना है, मैंने क्या ट्रिक बताया था, आप एक आदमी को लिटा दीजिए, देखिए उसके ऊपर किस किस का प्रेशर आएगा। तो एक लेयर ये वाली डेंसिटी की है, एक ट्वेंटी डेंसिटी वाली सॉइल है, एक ट्वेंटी वन डेंसिटी वाली सॉइल है, एक ट्वेंटी टू डेंसिटी वाली सॉइल है। ये चारों सॉइल्स जो है इसके ऊपर प्रेशर लगा रही होंगी। कितना कितना, पहली वाली सॉइल की density nineteen into two, twenty into two, twenty one into three and twenty two into four. ये सारी layer nineteen into two plus twenty into two plus twenty one into three plus twenty two into four, ये सारी सारी मिलकर इसके ऊपर डेंसिटी लोड लगा रही होंगी। इसका स्ट्रेस कितना आ रहा है, टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। तो लोड कितना आ रहा है, two twenty seven kilo newton per metre square. अगर हम पोर प्रेशर एट डी की बात करें, डी पॉइंट पे कितना पोर प्रेशर आ रहा होगा, तो अगर आपको डी पॉइंट पे पोर प्रेशर कैलकुलेट करना है तो बहुत सिंपल है, डी पॉइंट पे जाइए और ट्रायंगल का देखिए डिस्टेंस कितना है। तो डी पॉइंट से ट्रायंगल का डिस्टेंस कितना है, 4 metre plus 3 metre plus 2 metre, ये जो है डिस्टेंस देगा आपको किसका, ट्रायंगल के बीच का। तो distance is 4 plus 3 plus 2 that is 9 metres into density of water. Generally density of water 10 होती है, तो 9 into 10 that is 90 kilonewton per metre square. Effective stress at D कितना हो जाएगा, डी पॉइंट पे Effective Stress कितना हो जाएगा, total stress minus pore pressure which is 227 minus 90 which comes out to be 137 kilonewton per metre square, 137 kilonewton per metre square. बिल्कुल इसी तरीके से हम लोग Effective Stress किसी पॉइंट पे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर हम बात करें अब पॉइंट बी की या फिर सी की, कोई भी एक लेवल ले लेते हैं। पॉइंट सी पे अब बात करते हैं, सी पे एक आदमी को लिटा दीजिए, देखिए इसके ऊपर कितना स्ट्रेस आ रहा है। Total stress at point C, इस लेयर का स्ट्रेस आएगा, इस लेयर का स्ट्रेस आएगा और इस लेयर का स्ट्रेस आएगा। पहली लेयर का स्ट्रेस कितना है, 19 इंटू टू, दूसरी लेयर का स्ट्रेस 20 इंटू टू और तीसरी लेयर का स्ट्रेस 21 इंटू थ्री। तो 19 into two plus 20 into two plus 21 into three which comes out to be 141 kilonewton per metre square, 141 kilonewton per metre square. ठीक है, अगर हम बात करें pore pressure at point C की, तो सी पॉइंट पे आप जाइए और पानी का लेवल चेक करिए। सी पॉइंट से वाटर का डिस्टेंस कितना है, ये वाटर का डिस्टेंस है, सी पॉइंट से वाटर का distance is 2 plus 3 5 metre, 5 into 10 that is 50। Density of water हमेशा मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे डेंसिटी ऑफ वाटर, यहाँ पे भी डेंसिटी ऑफ वाटर मल्टीप्लाई होगा। Effective Stress कितना हो जाएगा, effective stress at C is nothing but total stress 141 minus 50 pore pressure which is equals to 91 kilo newton per metre square. ये हमारे पास क्या हो गया, पोर प्रेशर। अब अगर हम बात करें पॉइंट बी की, अगर हमको कैलकुलेट करना है कहाँ पे, पॉइंट बी पे, तो हम पॉइंट बी को देखते हैं। Total stress at point B है ना, पॉइंट बी पे अगर हम Total Stress कैलकुलेट करें, बी पे जाइए, एक आदमी को लिटा दो बी पॉइंट पे, इसके ऊपर देखिए कौन कौन सी लेयर है, सॉइल 1 की दो लेयर्स हैं, ऊपर वाली सॉइल की डेंसिटी 19 इंटू टू प्लस दूसरी वाली सॉइल की density 20 into two which comes out to be 78 kilonewton per metre square. Pore pressure at point B कितना हो जाएगा, बी पॉइंट से आप देखिए ट्रायंगल का डिस्टेंस कितना है, बी पॉइंट से ट्रायंगल का डिस्टेंस कितना है 2, Two into ten that is twenty. Effective stress at B कितना हो जाएगा? Total stress minus pore pressure which is equals to 78 minus 20 which is 58 kilo newton per metre square. Last one point बचा point A. What is total stress at point A? आपको पता है पॉइंट ए पे अगर कोई आदमी को लिटाएँगे तो इसके ऊपर ऊपर कोई स्ट्रेस नहीं है, Total Stress रेट कितना हो गया? Zero. What is pore pressure at point A? A point पे अगर आप पानी को, ए पॉइंट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोई पानी का लेवल नहीं है, ए पॉइंट पे पानी का प्रेशर क्या होगा? जीरो। Effective stress क्या हो जाएगा ए पॉइंट पे? Total minus pore which is equal to zero. तो ये इस तरीके से हम लोग Effective Stress कैलकुलेट कर सकते हैं किसी पॉइंट पे। मैं दो और एग्जांपल आपके लिए लेता हूँ जो कि बहुत प्रैक्टिकल है और बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कोई सॉइल ले रहे हैं, सॉइल वन और सॉइल टू, और यहाँ पे हमने मान लीजिए इस तरीके से एक एडिशनल लोड डाल दिया है ना। कोई भी लोड आपने मान लीजिए कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर दी, कहीं से कोई लोड आया, कोई सॉलिड वेस्ट आया, उसको आपने इकट्ठा करके डंप कर दिया यहाँ पे, तो जो भी लोड आया एडिशनली उसको हम लोग एक एवरेज में मान लेते हैं कि कुछ kilonewton of load particular metre square area में डिस्ट्रीब्यूट हो गया है। तो हम इसको बोलते हैं सरचार्ज लोडिंग, एक्स्ट्रा लोडिंग जो कि है सॉइल के ऊपर आई है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Surcharge loading. तो इसको हम लोग डिनोट करते हैं इस तरीके से। ये एडिशनल लोड जो है हमने इसको टेक्निकली इस तरीके से दिखा रहे हैं डायग्राम, डायग्राम में, और इसकी यूनिट हो गई आपकी किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये एडिशनल लोड जो है सॉइल के ऊपर ऐसा दिखा रहे हैं हम लोग, किसी पर्टिकुलर मीटर स्क्वायर एरिया में इतने किलो न्यूटन लोड लग रहा है, ठीक है। एक यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है। हमने यहाँ पे पानी का लेवल बताया कि यहाँ पे वाटर टेबल होगा, ये हमको ग्राउंड से सिचुएशन से पता चली, क्योंकि पानी के लेवल के नीचे सॉइल कैसी रहती है, सैचुरेटेड, इसलिए आप देखोगे दोनों सॉइल कैसी है, सैचुरेटेड सॉइल है। तो ये both the soils are saturated. अब मान लीजिए मुझे Effective Stress कैलकुलेट करना है इन तीनों पॉइंट्स पे, ए, बी और सी पे, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? सबसे पहले बात करते हैं पॉइंट सी पे Total Stress कितना है। Total stress at point C, point C पे एक आदमी को लिटाइए, उसके ऊपर देखिए किस किस का लोड आ रहा होगा, उसके ऊपर सॉइल वन का लोड आएगा, सॉइल टू का लोड आएगा, प्लस जो ऊपर आपने कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी की है उसका जो मटेरियल है उसका भी वेट इस, इस आदमी के ऊपर आ रहा होगा। तो हम बोलेंगे किस किस का लोड आ रहा है, सबसे पहले ऊपर की कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी का लोड क्यू, नीचे वाली सॉइल का load gamma saturated into H one, gamma saturated one into H one plus gamma saturated two into H two, ये सब मिला के लोड आ रहा होगा। अगर हम बात करें pore pressure at point C, C point पे पोर प्रेशर कितना आ रहा होगा, तो आप सी पॉइंट पे जाइए और देखिए पानी का लेवल कितना है, सी पॉइंट पे पानी का लेवल कितना है, तो हम देखेंगे H one plus H two, H one plus H two into क्या कर देना है हमको, गामा डब्ल्यू मल्टीप्लाई। ये हमारा पहला पॉइंट हो गया। Effective Stress तो आपको निकालते बन ही जाएगा, which is nothing but total stress minus pore pressure. अगर हम बात करें total stress at point B की, बी पॉइंट में Total Stress कितना आ रहा होगा, तो हम बी पॉइंट पे चलते हैं, यहाँ पे एक आदमी को लिटाते हैं सबसे पहले, है ना। हमेशा एक बार एक आदमी को लिटा देना आप, सोया हुआ आदमी अच्छा लगता है। बी पॉइंट पे एक आदमी को लिटाइए, उसके ऊपर क्या क्या स्ट्रेस आ रहा होगा, उसके ऊपर स्ट्रेस आ रहा होगा क्यू का। देखिए डायरेक्टली जो है स्ट्रेस के फॉर्म में, इसलिए इसमें हमें कोई डेप्थ मल्टीप्लाई नहीं करना है, तो हम डायरेक्टली क्यू लिख दे रहे हैं क्योंकि इसकी यूनिट किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर है। हम जो ये वाली वैल्यू बना रहे हैं ये भी यूनिट्स केस में किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर में, तो एक्चुअली आप किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर को ही ऐड कर रहे हो यहाँ पे, है ना। तो Total Stress बी पे किसका कारण होगा, एक ऊपर के लोड के कारण स्ट्रेस होगा प्लस सॉइल वन के कारण स्ट्रेस होगा। सॉइल वन का स्ट्रेस कितना होगा, gamma saturated one into H one. अगर हम बात करें pore pressure at point B कितना होगा, तो पॉइंट बी से पानी का लेवल देखिए कितना है, from B water table is at a distance of H one distance, हम बोलेंगे H one into gamma W. हमेशा कौन सी डेंसिटी मल्टीप्लाई होगी, वाटर की डेंसिटी। क्या कैलकुलेट करते टाइम, पोर प्रेशर कैलकुलेट करते time. Effective stress at B कितना हो जाएगा, effective stress at B is total stress minus pore pressure. देखिए कैलकुलेट करते हैं, Q plus gamma saturated one into H one minus H one into gamma W. अगर हम बात करें यहां से हम एच वन को बाहर निकाल लेते हैं तो बचेगा क्या, gamma saturated one minus H one, sorry gamma saturated one minus gamma W. आपको पता है gamma saturated minus gamma W is nothing but gamma submerged, तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं Q plus H one into gamma submerged. ये हमारे पास क्या हो गया। अब अगर हम बात करें किस पॉइंट की, पॉइंट ए की अगर हम बात करें, पॉइंट ए पे क्या होगा, थोड़ा सा डिफरेंट आता है पॉइंट ए पे ही, वो देखते हैं। Third point is what is total stress at point A. क्या ए पॉइंट पे Total Stress अब जीरो रहेगा क्या? ए पॉइंट पे आप एक आदमी को लिटाइए, इसके ऊपर क्या कोई स्ट्रेस आ रहा होगा? अब इसके ऊपर एयर नहीं है, इसके ऊपर जो ऊपर से ओवरबर्डन प्रेशर आ रहा है उसका स्ट्रेस आ रहा होगा। कितना स्ट्रेस आएगा? क्यू स्ट्रेस आएगा इसके ऊपर, ठीक है। What is pore pressure at point A? Point A पे कोई पोर प्रेशर नहीं होगा क्योंकि ए और ट्रायंगल के बीच का कोई डिस्टेंस नहीं है। What is effective stress at point A? Effective stress at A is Q minus zero is equals to Q. तो Effective Stress की वैल्यू क्या होगी? Q kilonewton per metre square. ये जो हम कंडीशन कर रहे हैं, this condition is a long term condition, ये एक लॉन्ग टर्म कंडीशन है। शॉर्ट टर्म कंडीशन में पानी पूरा का पूरा प्रेशर लेता है, जिसको हम किसी और फर्दर वीडियो में देखेंगे। अभी एक लास्ट हम लोग देखते हैं। I hope आपको ये मेथड समझ में आ रही होगी कैसे Effective Stress हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं। अगर आपको ये मेथड समझ में आ रही है तो please do like the video and please share in the comment अगर आप कोई और एग्जाम्पल करना चाहते हैं तो, है ना। अब मान लीजिए एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। इसमें एक रिवर बेड है, पूरा का पूरा पानी भरा हुआ है रिवर में, या फिर कोई लेक हो सकता है, उसके नीचे जो सॉइल है उसमें क्या स्ट्रेस आएगा वो हम देखना चाहते हैं। तो मान लीजिए हमारे पास एक पानी का लेवल है, उसके नीचे की सॉइल, आपको पता है पानी के नीचे वाली जो सॉइल होगी वो तो सेचुरेट रहेगी, तो ये रिवर बेड लेवल हो गया और एक रिवर वाटर लेवल हो गया। तो रिवर में पानी इतना भरा हुआ है, इसके नीचे जो है सॉइल अब यहाँ से चालू होती है, तो ये रिवर बेड लेवल हो गया। तो दो डिफरेंट डिफरेंट आइडेंटिफिकेशन हैं रिवर वाटर लेवल के एंड रिवर बेड लेवल के। हम यहाँ पे ध्यान देंगे जो रिवर में जो ये वाला जो मटेरियल होगा उसकी डेंसिटी क्या होगी, गामा डब्ल्यू। तो हमारे पास ये वाटर है, इसकी डेंसिटी गामा डब्ल्यू है, सॉइल है, इसकी डेंसिटी गामा सैचुरेटेड है। हम मान लीजिए इस डायग्राम को इस तरीके से देखेंगे, फिगर में इस तरीके से दिखा रहेगा। हम मान लीजिए किसी पॉइंट सी पे कैलकुलेट करना चाहते हैं Effective Stress कितना होगा, तो we want to calculate effective stress at a particular point C. इस लेवल पे हम लोग Effective Stress कैलकुलेट करना चाहते हैं। What is effective stress, what is total stress at C? C point पे Total Stress क्या होगा, इसके ऊपर कौन कौन सा मटेरियल है, कौन सी डेप्थ का, तो पानी है ऑफ डेप्थ एच डब्ल्यू, सॉइल है ऑफ डेप्थ जेड, तो हम बोलेंगे gamma W is of depth H W plus gamma saturate one density of depth Z, depth कितनी है जेड। अगर हम बात करें pore pressure at point C की, सी पॉइंट पे पोर प्रेशर कितना होगा, तो हम बोलेंगे सी पॉइंट से पानी का डिस्टेंस, ट्रायंगल ये है हमारे पास ट्रायंगल है, सी पॉइंट और ट्रायंगल के बीच का डिस्टेंस कितना हो गया, Z plus H W into gamma W, density of water. Pore pressure में हमेशा क्या मल्टीप्लाई होगा, density of water. Effective stress at C कितना हो जाएगा, Effective Stress एट सी कितना होगा, इन दोनों को माइनस कर देते हैं, हम बोलेंगे gamma W into H W plus gamma saturated one into Z minus Z plus H W into gamma W. इसको अगर आप ओपन करेंगे तो आप देखेंगे एच डब्ल्यू और गामा डब्ल्यू कैंसिल हो जाएंगे गामा डब्ल्यू और एच डब्ल्यू से, बचेगा क्या यहाँ पे, gamma saturated one into Z minus Z into gamma W. यहाँ पे बचेगा आपका, आप जेड को बाहर निकाल लीजिए, बचेगा क्या, gamma saturated minus gamma W. Gamma saturated minus gamma W is nothing but gamma submerged. यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको मिल रहा है जिसको हम ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे आप देखोगे जो सी लेवल पे जो सॉइल है, जो सी लेवल पे जो सॉइल है, इस सॉइल को कोई फर्क नहीं पड़ता कि एच डब्ल्यू की डेप्थ कितनी है। Effective stress at C does not depend upon किस चीज, Effective Stress एट सी का जो फॉर्मूला है इसमें एच डब्ल्यू की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, एच डब्ल्यू का कोई सिग्निफिकेंस नहीं। इसका मतलब सी पॉइंट पे जो सॉइल है उसको फर्क नहीं पड़ता एच डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पे है पानी का लेवल कि रिवर में पानी का लेवल यहाँ पे है कि रिवर में पानी का लेवल यहाँ पे है। रिवर में पानी का लेवल कितना भी रहे रिवर बेड लेवल के ऊपर अगर पानी का फ्लक्चुएशन होगा, वाटर टेबल का फ्लक्चुएशन होगा, तो Effective Stress एट सी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर पानी का लेवल रिवर बेड के नीचे फ्लक्चुएट करे, अगर पानी का लेवल यहाँ पे फ्लक्चुएट कर रहा है, तो फिर सी पे Effective Stress में फर्क पड़ता है, क्योंकि सॉइल ऊपर की वाटर टेबल के ऊपर की सॉइल कैसी रहती है, ड्राई, और वाटर टेबल के नीचे की सॉइल सेचुरेट रहती है, इसलिए डेंसिटीज अंतर आता है डेंसिटीज में, है ना। तो आप यहाँ पे हमेशा ध्यान रखेंगे कि अगर रिवर बेड के ऊपर पानी फ्लक्चुएट करता है तो उसका कोई इफेक्ट किसके ऊपर नहीं पड़ता, सॉइल के ऊपर, Effective Stress के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। I hope आपको ये मेथड समझ में आई होगी। अगर आपको ये मेथड समझ में आई है, अगर आप कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करना चाहते हैं तो मुझे प्लीज़ कमेंट में बताइए। हम लोग कैपिलरी राइज वाला क्वेश्चन एक नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.